श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दर्शकों, कैसे हो? आशा करते हैं कि आप सब स्वस्थ एवं सुरक्षित होंगे। दोस्तों, सुबह उठते ही अपनी हथेली को देखकर बोल दीजिए यह शब्द, आपकी जीवन भर की निर्धनता हो जाएगी समाप्त। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज के इस वीडियो में। दोस्तों, आज हम आपको बताने जा रहे हैं पूज्य गुरुदेव की शिव महापुराण कथा से बताया हुआ एक यह है धन प्राप्ति का अचूक उपाय। और दोस्तों को इस उपाय को करने से कहा जाता है कि व्यक्ति की निर्धनता हमेशा हमेशा के लिए जीवन से समाप्त हो जाती है। साथ ही व्यक्ति को अधिक धन की प्राप्ति होती है, साथ ही माता लक्ष्मी का भी आशीर्वाद प्राप्त होता है। साथ ही दोस्तों, रामायण और साथ ही कुछ ग्रंथों में ऐसे कार्य बताए गए हैं जिन्हें दैनिक जीवन में अगर उतार लिया जाए तो उनसे हमें बहुत ही लाभ प्राप्त होता है। साथ ही उन कार्य को करने से हमें देवी देवताओं का आशीर्वाद प्राप्त होता है। साथ ही इन कार्य को करने से आर्थिक लाभ भी होता है। तो दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसा ही कार्य बताने जा रहे हैं जिसे अगर आप लोग सुबह सुबह उठते ही रोजाना करते हो तो इस कार्य को करने से आप लोगों को लाभ स्वयं ही दिखाई देगा। तो दोस्तों, इस वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले अभी तक आप सभी ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्द ही चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही वीडियो को लाइक कर लीजिए। हर बार की तरह कमेंट में श्री शिवाय नमस्तुभ्यम जरूर लिख दीजिएगा। तो दोस्तों, ये जो कार्य है इसे आप सभी को भी करना चाहिए। दोस्तों, कहा जाता है कि सुबह का जो समय होता है ब्रह्म मुहूर्त का, इस समय को बहुत ही पवित्र समय माना जाता है, क्योंकि इस समय को बहुत ही शुभ समय भी माना जाता है। इस समय पर सभी प्रकार का कार्य होता है। इस समय पर हर व्यक्ति अपने हर कार्य को प्रारंभ करता है। कोई व्यक्ति क्या करता है, कोई व्यक्ति कहाँ जाता है, यानी कि सुबह से नए दिन की शुरुआत होती है, नए कार्य की शुरुआत होती है, नई प्रगति की शुरुआत होती है। तो इसी तरह दोस्तों कहा जाता है कि अगर कोई व्यक्ति सुबह उठते ही अपनी हथेलियों को देखकर और माता लक्ष्मी का स्मरण अपने मन में करता है और माता लक्ष्मी का गायत्री मंत्र बोल देता है तो उससे व्यक्ति की निर्धनता समाप्त होती है। साथ ही उसे व्यापार संबंधित कार्यों में और धन के संबंधित जो भी क्षेत्र हैं उसमें उसको लाभ प्राप्त होता है। और साथ ही ये भी कहा जाता है कि स्नान करने से पूर्व भगवान सूर्यदेव को जल अर्पित करने से भगवान सूर्यदेव प्रसन्न होते हैं, जिससे उनके जीवन में जिस तरह भगवान सूर्यदेव चमकते हैं उसी तरह उजाला होता है। साथ ही किसी भी प्रकार का कलह उनके आसपास भी नहीं भटकता है। तो दोस्तों, ये ऐसा भी कहा जाता है कि सुबह उठते ही स्नान आदि करने के बाद में जिस देवी देवताओं को आप मानते हैं, जिसकी पूजा करते हैं, जो आपका आराध्य है, उनकी पूजा अवश्य करनी चाहिए। इससे भी मन की शांति मिलती है, साथ ही मन में बुरे ख्याल नहीं आते हैं। तो दोस्तों, आप सभी को इन कार्य को जरूर करना चाहिए। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर।